दोहजार इकीस की दिवाली होगी दिपेका पादुकोन के नाम मा भारत में निभाएंगी द्रौपती का किरदार तैमूर को लेकर पापा सैफ अलिक खान ने लिया बड़ा फैसला जानकर हैरान हो उठेंगे आप सलमान के शो बिग बॉस में एक बार फिर से एंट्री मारेंगे मास्टर माइन लेकिन शिल्पा शिंडे ने दिखा दिया है ठेंगा हालोन हाई कैसे आप सब लोग मैं सोनम आज फिर आई हूं बीटाओं के कुछ गॉसिप के साथ तो किस बात कहें इंतिसार करते हैं शुरुआत दिवाली शुरू होने के साथ ही आक्टरस दिपेका पादुकॉन को लेकर भी बड़ी ख़बर कंफर्म हो चुकी है ख़बर ये है कि दिपेका पादुकॉन बहुत ही जल्दी द्रौपती का किरदार निभाते हुए नज़र आएंगी जी हाँ फिल्म ट्रेड अनलेस्ट तरनादर्श ने टुटर के जरीए ये बात कंफर्म कर दी है फिल्म का नाम महाभारत है और ये फिल्म 2021 की दिवाली पर रिलीज होने वाली है वेल सेफ अली खान और करीना कपूर खान के बेटे तैमूर अली खान सबकी आँखों के तारे हैं लेकिन अब फैंस का दल उस वक्त उट गया था जब मीडिया में खबरे आने लगी थी कि करीना कपूर खान और सेफ अली खान टैमूर को जल्द ही पढ़ने के लिए लंडन बोर्डिंग स्कूल भेशने वाले हैं लेकिन पापा सेफ अली खान उसे अब जब पूछा गया तो उन्होंने कह दिया है कि वो कम से कम 10th क्लास तक तो नहीं जाने वाले हम उसे अपने पास ही रखना चाहते हैं और वो वैसे ही स्कूल जाएगा जैसे कि सारा अली खान गई थी वेल तो तैमूर के फान्स के लिए ये एक अच्छी खबर है एरपोर्ट पर मेडिया ने आलिया भट से दोबारा से पूछा कि क्या वो रनबीर कपूर के साथ शादी करने जा रही है इस पर आलिया ने कोई जवाब नहीं दिया और बलश करते हुए हसके चली गई इस बात को तमाम लोगों ने रनबीर कपूर और आलिया भट की शादी के लिए पॉजिटिव न्यूज मान लिया था लेकिन अब इस मामले में ताज़ा अपडेट क्या है वो हम आपको बताते है आलिया रनबीर कपूर और अपटी बेहन शाहिन से मिलने के बाद वापस मुंबई लॉट आई है एरपोर्ट पर मीडिया ने उनसे दोबारा पूछा कि क्या वो रनबीर कपूर से शादी करने जा रही है इस बार उन्होंने सीधा जवाब दे दिया उन्होंने कहा कि ये उर्ती उर्ती खबर है और उर्ती ही रहेगी 12 शादी के बाद विपाशा भसू तो जैसे बॉलिवूड से गाया भी हो गई थी अब विपाशा बस इंडस्टी के होने वाली पार्टीज में ही नजर आती है बीते दिन लगातार अफवाओं का बाजार गर्म था कि बॉलिवूड की ये असीना जल्दी मा बनने वाली है ऐसा हम नहीं कह रही है बलकि बिपाशा के फैंस को ऐसा लगता है फैंस को लगता है कि बिपाशा अपनी प्रेगनेंसी की खबर को छुपा रही है अब विपाशा बसू की ताजा फोटोस देकर कुछ ऐसा ही लग रहा है वेल ये तो विपाशा ही जाने और वो कब तक अपने फैन्स को ये ओफिशिल करती हैं ये आने वाला वक्त ही बताएगा वेल सलमान खान के शो बिग बॉस 13 में बिग बॉस 11 के मास्टर माइन विकास गुपता जल्द ही एंट्री मानने वाले हैं इस सीजन में भी वो नजर आएंगे हाला कि वो शो में कॉम्पेटीटर के तौर पर नहीं बलकि एक दिन के लिए गेस्ट के तौर पर आएंगे विकास गुपता की एंट्री कराकर मेकर्स बाकी कंटेस्टेंट्स को उनका असली चेहरा सब के सामने दिखाना चाते हैं वेल चल्द ही बिग बॉस 13 में विकास गुपता की एंट्री होने वाली है और बाकी सब को इस तीस का खाम्याजा उठाना पर सकता है वेलीवर्स में बस आज के लिए इतना ही लेकिन कल फिर हम हाजर होंगे कुछ और गॉसिप के साथ तब तक के लिए आप हमाई स्टुडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और अच्छा ओले कमेंट्स करना बिल्कुल मत दूलेगा और ड्रिल्यूनो शब्सक्राइब आट चानल